नमस्कार, BCN news के दिन विशेष कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बहुमुखी प्रतिमा के धनी रामानंद सागर का जन्म अविभाजित भारत के लाहौर जिले के असल गुरु ग्राम नामक स्थान पर 29 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस में एक धनी परिवार में हुआ था। उन्हें अपने माता-पिता का प्यार नहीं मिला क्योंकि उन्हें उनकी नानी ने गोद ले लिया था। पहले उनका नाम चंद्रमौली चोपड़ा था, लेकिन नानी ने उनका नाम बदलकर रामानंद रख दिया। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश विभाजन के बाद रामानंद सागर सब कुछ छोड़कर सपरिवार भारत आ गए। उन्होंने विभाजन की जिस क्रूरतम भयावह घटनाओं का दिग्दर्शन किया, उसे कालांतर में और इंसान मर गया नामक संस्मरणों के रूप में लिपिबद्ध किया। यह भी कम महत्वपूर्ण नहीं कि वे जब अपनी मातृभूमि से बिछुड़कर युवावस्था में शरणार्थी बना भारत आए थे, तब उनकी जेब में मात्र पाँच आने थे, किंतु साथ में था अपने धर्म और संस्कृति के प्रति असीम अनुराग भक्तिभाव। शायद इसी का परिणाम था कि वे आगे चलकर उन्होंने रामायण, श्री कृष्ण, जय गंगा मैया और जय महालक्ष्मी जैसे धार्मिक धारावाहिकों का निर्माण किया। दूरदर्शन के द्वारा प्रसारित इन धारावाहिकों ने देश के कोने-कोने में भक्तिभाव का अद्भुत वातावरण निर्मित किया। 16 साल की अवस्था में उनकी गद्य कविता श्रीनगर स्थित प्रताप कॉलेज की मैगजीन में प्रकाशित होने के लिए चुनी गई। युवा रामानंद ने दहेज लेने का विरोध किया, जिसके कारण उन्हें घर से बाहर कर दिया गया। इसके साथ ही उनका जीवन संघर्ष आरंभ हो गया। उन्होंने पढ़ाई जारी रखने के लिए ट्रक क्लीनर और चपरासी की नौकरी की। वे दिन में काम करते और रात को पढ़ाई। मेधावी छात्र होने के कारण उन्हें पंजाब विश्वविद्यालय पाकिस्तान से स्वर्ण पदक मिला और फारसी भाषा में निपुणता के लिए उन्हें मुंशी फजल के खिताब से नवाजा गया। इसके बाद सागर एक पत्रकार बन गए और जल्द ही वह एक अखबार में समाचार संपादक के पद तक पहुंच गए। इसके साथ ही उनका लेखन कर्म भी चलता रहा। भारतीय हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध अभिनेता राजेश खन्ना का वास्तविक नाम जतिन खन्ना था। अपने रूमानी अंदाज, स्वाभाविक अभिनय और कामयाब फिल्मों के लंबे सिलसिले के बल पर करीब डेढ़ दशक तक सिने प्रेमियों के दिलों पर राज करने वाले राजेश खन्ना के रूप में हिंदी सिनेमा को पहला ऐसा सुपरस्टार मिला जिसका जादू चाहने वालों के सर चढ़कर बोलता था। राजेश खन्ना फिल्म निर्माता और राजनीतिज्ञ भी रहे। राजेश खन्ना ने लगभग एक सौ तिरसठ फिल्मों में अभिनय किया, जिसमें 106 फिल्मों में वो मुख्य नायक रहे। राजेश खन्ना को 3 बार फिल्मफेयर पुरस्कार मिला और 14 बार नामांकित किए गए। आज ही के दिन 1942 में उनका जन्म हुआ था।
राजेश खन्ना का जन्म 29 दिसंबर 1942 को अमृतसर, पंजाब में हुआ। राजेश खन्ना ने वर्ष 1973 में खुद से उम्र में काफी छोटी नवोदित अभिनेत्री डिम्पल कपाड़िया से विवाह किया और वो दो पुत्रियों ट्विंकल और रिंकी के माता-पिता बने। उनकी दोनों पुत्री अभिनेत्री है। हालाँकि राजेश और डिम्पल का वैवाहिक जीवन ज्यादा दिनों तक नहीं चल सका और कुछ समय के बाद वे अलग हो गए। राजेश फिल्मों में व्यस्त रहे और डिम्पल ने भी अपने करियर को तरजीह देना शुरू किया। राजेश खन्ना की बड़ी पुत्री ट्विंकल खन्ना ने अभिनेता अक्षय कुमार से विवाह किया। राजेश खन्ना को अभिनय में शुरू से ही रुचि रही, जिसके कारण स्कूल में ही बने थिएटर में अभिनय को सीखना शुरू किया और इसी के साथ उसमें अभिनय करने लगे। कॉलेज के दिनों में नाटक प्रतियोगिता में भी भाग लेते थे और इन्होंने कई पुरस्कार जीते। थिएटर और फिल्मों में काम पाने के लिए उन्होंने काफी संघर्ष किए। निर्माताओं के दफ्तरों के चक्कर लगाते थे, लेकिन इनकी शान शौकत में कोई कमी नहीं थी। हमेशा स्पोर्ट्स कार में ही सफर करते थे और जाते थे। उस समय इतनी महँगी गाड़ी से काम की तलाश करना बहुत बड़ी बात थी। उस दौर के चर्चित हीरो के पास इस तरह की कार नहीं होती थी। वर्ष 1986 में राजेश खन्ना ने अपने 23 साल की उम्र में पहली फिल्म आखिरी खत से फिल्मी करियर की शुरुआत की। उसके बाद जीपीसीपी ने अपनी फिल्म राज में साइन किया और इस फिल्म में अदाकारा की भूमिका निभा रही थी उस दौरान की बड़ी स्टार बबीता। और इसी के साथ राजेश खन्ना ने तीन कामयाब फिल्मों में काम किया। भारत के प्रसिद्ध संगीतज्ञ एवं हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक पंडित ओमकारनाथ ठाकुर का संबंध ग्वालियर घराने से था। ओमकारनाथ के दादा महाशंकर जी और पिता गौरी शंकर जी नाना साहब पेशवा की सेना के वीर योद्धा थे। एक बार उनके पिता का संपर्क ओलिनी बाबा के नाम से विख्यात एक योगी से हुआ। इन महात्मा से दीक्षा लेने के बाद से गौरीशंकर के परिवार की दिशा ही बदल गई। आज ही के दिन उन्नीस सौ सड़सठ में उनका निधन हुआ था। जन्म के कुछ ही समय बाद यह परिवार बड़ौदा राज्य के जहाज ग्राम से नर्मदा तट पर भड़ौच नामक स्थान पर आकर बस गया। ओमकारनाथ जी का लालन पालन और प्राथमिक शिक्षा यही संपन्न हुई। इनका बचपन अभाव में बीता। यहाँ तक कि किशोर अवस्था में ओमकारनाथ जी को अपने पिता और परिवार के सदस्यों के भरण पोषण के लिए एक मील में नौकरी करनी पड़ी। ओमकारनाथ की आयु जब चौदह वर्ष की थी तभी उनके पिता का देहांत हो गया। उनके जीवन में एक निर्णायक मोड़ तब आया जब भड़ौच के एक संगीत प्रेमी सेठ ने किशोर ओमकार की प्रतिभा को पहचाना और उनके बड़े भाई को बुलाकर संगीत शिक्षा के लिए बम्बई के विष्णु दिगंबर संगीत महाविद्यालय भेजने को कहा। पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर के मार्गदर्शन में उनकी संगीत शिक्षा आरंभ हुई। 1922 में सूरत की इंदिरा देवी से उनका विवाह हुआ।
उसके बाद वे नेपाल गए, जहां महाराज चंद्र शमशेर जंग बहादुर के समक्ष उनको गायन प्रस्तुत करने का अवसर मिला। महाराज ने उन्हें भरपूर सम्मान, भेंट वस्तुएं तथा धन तो दिया ही, साथ ही दरबार में गायक के रूप में नियुक्ति देने का प्रस्ताव भी रखा, परंतु ओमकारनाथ जी ने दरबारी गायक बनना स्वीकार नहीं किया। वे उस समय Italy, Germany, Holland, Belgium, France, England, Switzerland और अफगानिस्तान भी गए। रूस जाते समय उन्हें अपनी पत्नी के अचानक निधन का समाचार मिला तो वे वापस लौट आए। बहुत लोगों के कहने के बावजूद ओमकारनाथ ठाकुर ने पत्नी के निधन के बाद पुनर्विवाह नहीं किया और एकाकी जीवन बिताने लगे। उनके शिष्य ही उनके लिए पुत्र पुत्री के समान हो गए थे। फिर उन्होंने मुंबई में संगीत निकेतन की स्थापना की।
BCN news के DIN VISHESH कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसे अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।